Mutual funds के अंदर में ज़्यादा गिरावट हो सकती है, क्योंकि पेटीएम के अंदर जो फॉल हमें देखने को मिला वो छोटा छोटा मोटा फॉल नहीं था। बैक टू बैक दो दिन 20-20 परसेंट का सर्किट लगा है, मतलब दो दिन में 40 परसेंट मार्केट कैप साफ हो गया पेटीएम का। ये कोई छोटी बात नहीं है। हज़ार रुपए का शेयर अगर 600 पे आ जाए सिर्फ दो दिन में, तो ये छोटी मोटी बात नहीं है। तो इस वीडियो के अंदर हम समझने की कोशिश करेंगे किन mutual funds के NAV पे सबसे ज़्यादा हमें इफेक्ट देखने को मिलेगा। आप कमेंट में बताना कि इनमें से कौन सा म्यूचुअल फंड है आपके पास और आपके NAV पे कितना इफेक्ट दिखा। डेफिनेटली ज़्यादा इन्वेस्टमेंट है तो ज़्यादा असर देखने को मिलेगा, बट जैसे स्टॉक प्राइस में 40 परसेंट का असर दिखा वैसा NAV में 5 परसेंट का भी असर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो चलो बताता हूँ आपको यहाँ पे होल्डिंग सबकी। तो अगर हम इसकी बात करते हैं, एक्टिव फंड्स की बात करते हैं प्रॉपरली, तो सबसे ज़्यादा एक्सपोजर यूटीआई का जो इनोवेशन फंड है उसने लेके रखा हुआ है पेटीएम के अंदर। यहाँ पे इसने अपनी एसेट्स का 4.80 परसेंट, लगभग 5 परसेंट पैसा पेटीएम के अंदर डाला हुआ है। तो टूटा है पेटीएम तो इसके इसकी NAV भी टूटेगी, थोड़ा बहुत ही टूटेगी लेकिन टूटेगी, और सबसे ज़्यादा असर इसी के NAV पे हमें देखने को मिलेगा। सेकंड हमारे पास है क्वांट टेक फंड 3.26 परसेंट का एक्सपोजर है। क्वांट मिड कैप के अंदर भी 3.17 परसेंट का एक्सपोजर है। इसके अलावा निप्पॉन के इनोवेशन फंड के अंदर भी लगभग 3 परसेंट का एक्सपोजर है। इसके अलावा निप्पॉन हो गया, मिराई एसेट के अंदर भी, मिराई के फोकस्ड फंड के अंदर भी लगभग 3 परसेंट का एक्सपोजर है। हीलियोस फ्लेक्सी कैप फंड के अंदर 2 परसेंट का एक्सपोजर है एंड मोतीलाल के फोकस्ड के अंदर 1.5 परसेंट, जेएम वैल्यू 1.5 परसेंट। इसके बाद फ्रैंकलिन महिंद्रा का टेक महिंद्रा का E L S S flexi, Mirae large cap, इन सब के अंदर 1.5 परसेंट के नीचे का एक्सपोजर है। तो इनके अंदर तो ना के बराबर आपको असर देखने को मिलेगा। मेनली जो मेजर असर एक्टिवली फंड्स के अंदर देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा यूटीआई इनोवेशन फंड में, क्वांट के टेक फंड और मिड कैप फंड में, प्लस निप्पॉन के इनोवेशन फंड में, मिराई फोकस्ड फंड में और ज़्यादा से ज़्यादा Helios flexi cap and Motilal focused fund, JM value. यहाँ तक आते आते जो असर है इसका खत्म हो जाएगा यही। और इसमें भी बहुत कम, आप खुद मंडे को देखोगे कि आपके NAV पे कितना असर देखने को मिलता है। और यही खूबसूरती है mutual funds की कि वहां पे एक स्टॉक 40 परसेंट टूट रहा है, लेकिन mutual funds के अंदर में 4 परसेंट भी आपको दर्द उसका नहीं मिलता है। अगर कुछ पैसिव फंड की हम यहाँ पे बात करें या ईटीएफ वगैरह की, तो Tata Nifty India digital ETF, वही जो समझो निफ्टी इंडिया डिजिटल ईटीएफ, ये फंड नहीं है, ईटीएफ है, और यहाँ पे 2.89 परसेंट तो लगभग 3 परसेंट का एक्सपोजर है, तो यहाँ पे भी हमारे असर देखने को मिलेगा। कोटक निफ्टी अल्फा 50 ईटीएफ के अंदर 2 परसेंट, बंधन निफ्टी अल्फा 50 के अंदर 1.9, Motilal S and P B S E financials के अंदर 1.7 एंड आईसीआईसीआई प्रू Nifty financial and Kotak Nifty financial दोनों के अंदर 1.54 1.54 का एक्सपोजर है। इसके अलावा बाकी सब में, बाकी में भी है लेकिन 1% से कम है। तो ये कुछ चार पांच है जो कि कोटक आईसीआईसीआई के Nifty financial, Motilal BSE financial, Bandhan Nifty alpha, Kotak Nifty alpha और टाटा निफ्टी डिजिटल इंडिया। ये कुछ चार पांच पैसिव फंड्स है जहां पे हमें थोड़ी बहुत एक्सपोजर देखने को मिला है इसका, और इसके कारण NAV पे भी अफेक्ट आएगा। तो सबसे ज्यादा एक्टिवली फंड में आएगा यूटीआई के इनोवेशन में, और सबसे ज्यादा पैसिवली में आएगा Tata Nifty digital India fund के अंदर में। तो ये फंड है। अब इनमें से कितने फंड आपके पास हैं और कितना परसेंट आपको हिट मंडे को दिखता है, ये जरूर कमेंट में बताना, ताकि लोगों को भी समझ में आए कि अगर स्टॉक 40% गिर रहा है तो फंड कितना गिर रहा है। अगर इसमें से एक्टिवली फंड हम देखें तो कौन को कौन से फंड है जो कि जिसमें इन्वेस्टर को, मतलब जो मैं मानता हूं कि इन्वेस्टर के लिए जरूरी है, या कौन कौन से फंड है जो कि जरूरी नहीं है लेकिन लोग इन्वेस्ट कर, जैसे इनोवेशन फंड है, चाहे यूटीआई का हो या फिर निप्पॉन का हो, प्रॉपर एक इनोवेशन फंड में इन्वेस्ट करने की जरूरत एक रिटेल इन्वेस्टर को नहीं है। जो इन दो के अंदर में हाई एक्सपोजर है पेटीएम का, इसके अंदर इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सेम वही लॉजिक यहाँ पे अप्लाई होता है कि अगर किसी स्टॉक में, चाहे किसी भी सेक्टर का हो, अगर उसको अपॉर्चुनिटी दिखती है फंड मैनेजर को, तो वो किसी भी स्कीम का फंड मैनेजर है या रिसर्च टीम है, वो उधर एक्सपोजर लेती ही है, एलोकेशन बढ़ाती ही है। तो प्रॉपरली एक उसी के लिए कोई सेक्टोरल या थीमेटिक फंड ले लेना समझदारी वाली चीज नहीं है। क्वांट टेक फंड टेक्नोलॉजी है, आगे और विकसित होगी, बहुत बढ़िया कर सकती है, तो काफी लोग बुलिश भी है, मैं भी बुलिश हूँ। ये एक ऐसा फंड है जिसके अंदर आप चाहो तो ले सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं कि लेना ही लेना है, जरूरी ही है। तो इसको मैं बीच बीच का रख के चलता हूँ। हाँ, क्वांट मिड कैप फंड है जो एक डाइवर्सिफाइड फंड है, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करते हैं लोग। इसके अलावा फोकस्ड फंड मिराई, फोकस्ड फंड में इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, कई बार बोल चुका हूँ। फ्लेक्सी कैप फंड, अगर लार्ज कैप का एक्सपोजर चाहिए तभी इन्वेस्ट करना होता है, नहीं तो इसके अंदर भी जरूरत नहीं है, लेकिन इसको रखते हैं क्योंकि लार्ज कैप के लिए आदमी इन्वेस्ट कर सकता है। इसके बाद मोतीलाल फोकस्ड अगेन, तो इतने फंड्स में से दो चार फंड्स ऐसे निकल के आते हैं जिसके अंदर सीरियसली अगर इन्वेस्टर समझदार है तो इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। बाकी फंड्स बस ऐसे फंड्स है जो कि एएमसी के पैसा बनाने के लिए बनाए गए हैं, इन्वेस्टर को पैसा बनाने के लिए नहीं बनाए गए हैं। तो आप अपनी राय इसके लेकर कमेंट बॉक्स में जरूर देना, कितनी NAV आपकी हिट हुई है या नहीं।